यूपी के साथ जहांपुरी में विजेबी विदायक के बेटे की गुंड़ाई का मामला सामने आया है आरोप है कि जहां धाबे पर खाना खाने के बात पैसे के लेंदेन में विवाद बढ़ने पर बीजेबी विधायक के बेटे ने धाबा मालिक पर रिवालवर तान दिया इतना इने रिवालवर के बट से उसे पीटा भी उसके बाद धाबे में जम कर तोड़ फोड़ की गई फिलहाल पुलिस ने मामला दर्श कर जाँच शुरू कर दी है गट्णा धाना सिंधावली के पंजाबी धाबे की है जहां बीती राच जजबीर सिंग के धाबे पर वुआया विधान सभास से बीजेबी विधायक शुयतराम का बेटा नीरज अपने सातियों के साथ खाना खाने के बाद जब पैसे देने की बारी आई तो पैसे कम दे र धाबे पर लगे सीसी टीवी कैमरे में विधायक के बेटी की दवंगई कैद हो गई घटना के वक्त पुलिस को सूचना दी गई पुलिस पहुंची सभी को समझा बुझा कर बाहर ले आई लेकिन घटना के कई घंटे बीच जाने के बाद भी पुलिस ने एफ आई यार दर रचकर कारवाई शुरू कर दी जब इस संबंद में भाश्वा विधायक के बेटे योंभाश्वा विधायक चेत्राम से बात की गई तो उन्होंने बताया कि धाबे के ठीक सामने समाजवादी पार्टी के दबंग नेता का घर है जो हमसे दुश्मनी मानता है इसलिए वहा लंग सपाने था का घर है कि अधार भूश्मनी दूटार भूश्मनी दूट लगाना कि धाबे पे जिस धाबे की चर्चा की जा रहे हैं मैं भी उस पे कई बार उधर से निकलता हूं चेतर जाता हूं रात को दो दो बज़े तक वहां पर शराफ पी जाती है मुरी के खाई बास दिखार परी से आते हैं आ है थो एक चोटी सी जगहुद हला हो कर तो हर वहमेरा होते हैं कर वार हम ने भी को कि न appliकिंशकना के आद कि आपह हले हैं जांत कल की बात है कल भी इसी तरीके कैसी इन था है क्योंकि ऑदावा जो चल रहा है यह विरुद्धी लोगों को एक साजिस है इस धाबे पे शराब पिलाना मुर्गा खलाना ग्रहकों से मनमानी बशूली करना तो कल की जहां तक बात है कोई बात भी सेस नहीं है कि हम तो राजिनितिक सामाचिक बेखती हैं कहीं पर कोई अगर अन्हेतिक कारी देखेंगे तो उसका बिरुद्ध करेंगे कल कि हमारे बेटे की साथ वी बेटा गया उसने देखा वहां पर इस तरीके से इनका दोस्त कर दोस्त आप चाहिए अपने दोस्त कि अगर मनलब कोई किया और जूटा आरोब लगा दिया गया कि तोड़ कोड़ की गोली चलाई अरे भाई हम लोग कहीं कोई गलत काम होगा तो लोगों से कहेंगे अगर कोई दो लोग जगड़ भी गये तो उनको सम्झेटा कराने प्रयाज गये इसी उट्यस से गये अरोब देख लिया जोटा आ रोब जूटा ही होता पहले जूटा यह अरोब था कोड़े सब दिराधार कर दिया कोड़ने जजमेंट दे दिया कि सब जूटा मामला है अब यह भी जूटा है जैसे कि हमें भी इस बात पे बहुत ही पुरा लग रहा है कहने में कि जिस तरीके से समाजवादी पार्टी के कुछ दलाल लोग जिन लोगे सानित में ढावा चल ला है पिछले कई महीनों से हमारे पास सिकायते थी येकिन हम लोग सीधे सरल सोवाओ के व्यक्ति रहे जिस कारण हम लोगों ने कोई दिल्चस्पी नहीं दिखाई है लेकिन कल ऐसा बाई चांस बाई ऐसा मतलब रहा कि हमारे प्रधान चंदपई हमारे पोटेदार गुर्दू आलंपुरमाई छेतर के लोग जो कि उस धाबे पे अपना बैठे होंगे या उनसे कोई लड़ाई मैं जगड़ा हिए बाई जोह ओगे जगड़ा होता हुगा मैं नहीं जानता मैं तुम्हां से निकला था तो मैं अपनी सुलख्छा 2स मैं निकाला हे मेरा खुद का लाई सेनघ्र है और इसमें अगर मैंने कुछ ना रगल कही किया है तो मुझे वो दिखाया जाए, बताया जाए, कि कहां पे मैंने मिस्वाइर करी है, जैसे बोल ले हैं, धाबा के मैंनेजर, जो जिनका मैंने अभी देखा है, तो बोल ले हैं कि ऐसा ऐसा हुआ है, मिस्वाइर किया है, तो अगर उनके धाबे पे कहीं हमें, हमें पुलिस पे विश्वास है पूर्ण विश्वास है उन्हें पहुंची भी बाद में पहुंची उन्हेंने मामला सुटाया हम लोगों को हटाया ठीक है मैं अपने घर वापस आया प्रगान जी का भी सम्झावता कराया ठीक है वो निकल गए लेकिन सुबह यह सब हुआ मुझे अच्छा न जायक भले हैं उनको बद्राम करने के साजितों कामयाब की नहीं करा हैं मैं अपधर से यह कहंँगा कि मेरे पर आरोफ लग रहे हैं बेवुनियाद जस्वीर जी। जभी जिए जड़ना गटीपी जड़ना गटीपी। मार्तों कर दिया अपनी लोगन चारू के अपना चुप चाप रहे वो इतनी बात भोगते हैं मार्किट करते करा चले जहां से जाने के बाद जहां से ग्यारा मज़के दस मिन्ट पे अपना से चेतरा मद आए कि वाजबा उतर रख से उसका सुपतर लड़का निरज कमार किस तरीके से गुंड़ां खरी जोड़ा थे जोड़े जर दर इक कुंस और रहूं क्या है ब bok दमाष जी किना क्या मता है मैं इसको नी छोड़ों है में सब संदारों वर्वाद करनों टोंगे उपमादर के बेटे की गुंड़ा ही, क्या पुरा मामला है? क्या आरूप लगाए गया है? इसमें आरूप मार्केट के लगाए गया है, बाकि बिस्तिक वीडियो का जेमिने से और आने चलिंग से अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगी तो खबर को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें साथी स्क्रीन पर दिखरें घंटी को दबाएं ताकि आप तक हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशन पहुंचते रहें